वेल तो hey guys, welcome to the my channel, my name is Pankaj. तो वेल इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्या हमें Goldberg vs John Cena जो कि फ्यूचर में देखने को मिल सकता है। वेल तो क्या हमें Sasha Banks versus Bianca Belair जो कि सही में देखने को मिलेगा या फिर नहीं देखने को मिलेगा समर स्लैम के अंदर। एंड सो क्या हमें वेल तो जल्द ही रिटर्न करते हुए दिखाई दे सकते हैं Braun स्ट्रोमन, मतलब डेब्यू करते हुए दिखाई दे सकते हैं Braun Strowman AEW के अंदर। इसके बारे में उन्होंने डेट टीज किया है जो कि Date Reveal हो चुका है लगभग, तुम लोग को मैं बता सकता हूँ। एंड सो और भी बहुत सारी अपडेट्स है, सो इन सारी थिंग्स के ऊपर बात करने वाले हैं। सो now let's start करते हैं वीडियो को। वेल तो first of all first thing की तरफ चलते हैं। वेल फर्स्ट थिंग जो कि Sasha Banks versus Bianca Belair के मैच के बारे में बात कर लेते हैं। तो वेल जैसा कि तुम लोग को पता है कि Sasha Banks versus Bianca Belair जो कि पीडब्ल्यू इंसाइडर की तरफ से न्यूज़ आ रही थी कि साशा बैंक्स और बियांका ब्लेयर का मैच मे भी पॉसिबल है कि हमें समर स्लैम के अंदर नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि कुछ इवेंट्स में हमें वो अपीयर होते हुए नहीं दिखाई दे रही थी। तो वे एक्सप्लेनेशन था पीडब्ल्यू इंसाइडर की तरफ से। वेल स्टिल हमें क्या देखने को मिल रहा है कि जो डब्ल्यू है वो एडवर्टाइज कर रही है इस मैच को समर स्लैम के अंदर के लिए, मतलब देखने को ही मिलेगा ये मैच हमें समर स्लैम के अंदर भी मतलब एडवर्टाइज की एंड एनएक्सटी के अंदर भी हमें एडवर्टाइज होते हुए दिखाई दिया एंड अपने W dot com website पर भी एडवर्टाइज है। वेल तो यहाँ पे हमें रिपोर्ट्स देखने को मिल रही है कि भाई मैच हमें नहीं देखने को मिलेगा एंड डब्ल्यू एडवर्टाइज करी है। सो वेल देखते हैं वैसे हमें समर स्लैम के अंदर क्या देखने को मिल रहा है। वैसे लग रहा है कि मुझे भाई मैच हो सकता है। वेल वैसे देखते हैं क्या थिंग्स देखने को मिलता है क्या नहीं देखने को मिलता है। वैसे आपका क्या ओपिनियन है इस थिंग के ऊपर मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। So well next one thing की तरफ चलते हैं। वेल नेक्स्ट वन थिंग जो कि जिम रॉस की तरफ से देखने को मिल रही है। तो वेल जिम रॉस ने उन्होंने मतलब ब्रे वाइट को लेकर एक बात कही। तो वेल तो जिम रॉस का कहना था कि जब ब्रे वाइट जैसे सुपरस्टार हमें डब्ल्यू से रिलीज होते हुए दिखाई दे सकते हैं, सो वेल तुम वहाँ के डब्ल्यू के मैनेजमेंट का तुम अंदाजा लगा सकते हो कि वो हमें मैनेजमेंट कितना बैड देखने को मिल रहा है, कितना खत, मतलब खराब देखने को मिल रहा है डब्ल्यू का बैड मैनेजमेंट। सो वेल इसके बारे में जिम रॉस ने ऐसा कहा। वेल वैसे आप लोगों को क्या लगता है जिम रॉस ने जो बात कही वो सही है, वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। वेल तो नेक्स्ट वन थिंग की तरफ चलते हैं। वेल नेक्स्ट वन थिंग जो कि रोमन रेंस की तरफ से देखने को मिल रही। तो वेल रोमन रेंस ने जो फैंस देखने को मिलते हैं, फैंस को इन्होंने कहा जो कि हमें फैंस टर्न होते हुए दिखाई दे जाते हैं किसी भी सुपरस्टार के ऊपर एंड कहीं पे भी मतलब उनका कोई ठिकाना नहीं होता। तो वेल उसके ऊपर रोमन रेंस ने कहा कि वेल देखो वेल तो ये जो फैंस है हमेशा इनको कुछ ना कुछ नया चाहिए रहता है एंड ये फैंस उस चीज़ की मांग करते हैं जब कोई सुपरस्टार एंड जब कोई प्रमोशन वो चीज़ में पूरी करता है। वेल उसके बाद से तो उसको कुछ दिनों तक मतलब अच्छा अच्छा कहते हैं एंड उसके बाद फिर उसको क्रिटिसाइज़ करना शुरू कर देते हैं, उसमें भी कमियाँ निकालना शुरू कर देते हैं। वेल मतलब ऐसी ऐसी चीज़ें हमें देखने को मिलती है फैंस की तरफ से जो कि I think वो कहीं ना कहीं सुपरस्टार को हर्ट करती है। सो वेल ये पॉइंट था यहाँ पे रोमन रेंस का जो कि I think बहुत ही अच्छा पॉइंट था और बहुत ही वैलिड पॉइंट था रोमन रेंस का। एंड क्योंकि तुम लोग फैंस को देख ही रहे हो, मतलब जब कोई चीज़ें नहीं मिलती हैं तो उसकी मांग करते हैं कि ये मैच हमको चाहिए, ऐसा चाहिए, ऐसा स्टोरी लाइन चाहिए। जब वो देने लगते हैं तो फिर बाद में उनको बोरिंग लगते लग, लगने लगता है एंड फिर बाद में कहते हैं कि सुपरस्टार बोरिंग हो गया है। मतलब ऐसी ऐसी चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं। वेल तो वैसे आपका क्या ओपिनियन है वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो वेल नेक्स्ट वन थिंग की तरफ चलते हैं। Well so next one thing जो कि Braun स्ट्रोमन की तरफ से देखने को मिल रही है। तो वेल जैसा कि तुम लोग को बता दूं कि Braun स्ट्रोमन ने Twitter पे एक पोस्ट किया, वेल जिसमें लिखा है फोर्टीन डेज लेफ्ट। तो वेल जो तुम ट्वीट देख सकते हो, वेल यहाँ पे Braun स्ट्रोमन का सीधा सीधा इशारा था फोर्टीन डेज लेफ्ट। तो वेल इसका क्या मतलब है? इसका मतलब तो बहुत सारा मतलब निकल सकता है कि चौदह दिन बाकी है। वेल कहाँ पे हमें देखने को मिलेंगे Braun स्ट्रोमन, अब देखते हैं। वेल क्या AEW के अंदर देखने को मिलेंगे, फिर क्या हमें कहीं और किसी प्रमोशन में देखने को मिलेंगे या फिर हमें कुछ और करते हुए दिखाई दे सकते हैं। सो वेल देखते हैं क्या हमें थिंग देखने को मिलता है। एंड सो क्या ब्रे वाइट के साथ में Braun स्ट्रोमन भी देखने को मिल सकते हैं, ये भी एक सवाल है। सो देखते हैं, ओवरऑल देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। एंड मे बी चांसेस है कि हमें Braun स्ट्रोमन ज़्यादातर मतलब इनका जो पूरा चांस है वो हमें AEW के अंदर है। वेल देखते हैं AEW के अंदर देखने को मिलते हैं कि नहीं मिलते हैं, क्योंकि भाई सबसे बड़ा प्रमोशन डब्ल्यू के बाद तो वही हमें देखने को मिल ही रहा है AEW। Well देखते हैं क्या थिंग देखने को मिलता है। वेल तो नेक्स्ट वन थिंग की तरफ चलते हैं। Well so next one thing है Seth Rollins की तरफ से। तो वेल जैसा कि तुम लोग को बता दूं कि Seth Rollins वेल इन्होंने बहुत कुछ कहा है बेकी लिंच के लिए। तो वेल बेकी लिंच के बारे में वेल फर्स्ट ऑफ ऑल इन्होंने ये थिंग कहा है कि बेकी लिंच एक हॉलीवुड सुपरस्टार है, मतलब वो एक हॉलीवुड सुपरस्टार के कैपेबल में है एंड वो एक हॉलीवुड सुपरस्टार बहुत ही अच्छे खासे तरीके से बन सकती हैं। वेल तो Seth Rollins का ये कहना था, जो कि I think बहुत ही अच्छी बात भी है। एंड सो इसके बाद इनका Seth Rollins का ये भी कहना था कि मेरी और बेकी लिंच से ज़्यादा केमिस्ट्री, जो Seth Rollins की केमिस्ट्री बैठती है वो बेली के साथ ज़्यादा अच्छी बनती है, मतलब ये Seth Rollins का कहना था।
वेल
वेल वैसे भी मतलब अब तो इंगेज हो चुके हैं। वेल तो यहाँ पे ये जो Seth Rollins का स्टेटमेंट था बड़ा खतरनाक भी, वो बहुत अटपटा भी है। वेल जो कि तुम लोग सुन ही सकते हो, समझ ही सकते हो। तो वेल नेक्स्ट वन थिंग की तरफ चलते हैं। एंड इन्होंने ये भी कहा कि जो बेकी लिंच है उनके जो चैंट्स लगते हैं we want Becky, we want Becky, तो वेल इस चैंट को संभाल पाना Seth Rollins की बस की बात नहीं है, जो कि I think कई हद तक ये बात सही भी है। वेल वैसे आपका क्या ओपिनियन है जो जो Seth Rollins ने कहा उसके ऊपर वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। वैसे नेक्स्ट वन थिंग की तरफ चलते हैं। वेल नेक्स्ट वन थिंग जो कि Goldberg vs John Cena के बारे में बात कर ले तो well Goldberg vs John Cena एक बहुत ज़्यादा ड्रीम मैच, एक बहुत ज़्यादा अच्छा खासा मैच जो कि हम लोग मतलब एक एक तरह से हम लोग ये मैच जरूर देखना चाहेंगे। Goldberg vs John Cena दोनों खतरनाक सुपरस्टार है। And so John Cena versus Goldberg में भी क्या ये हमें देखने को मिलेगा फ्यूचर में। वेल तो गोल्डबर्ग ने इस चीज़ इससे रिलेटेड बात कही कि गोल्डबर्ग वो चाहते हैं एक मैच जॉन सीना के अगेंस्ट। सो भाई अगर गोल्डबर्ग चाहते हैं तो मे बी ये मैच हमें कभी फ्यूचर में देखने को मिल जाए, क्योंकि जॉन सीना वर्सेस गोल्डबर्ग एक बहुत ही ज़्यादा बेटर एंड बहुत ही ज़्यादा मनी मेकिंग मैच होगा। Like Roman Reigns versus Goldberg versus John Cena versus जो कि गोल्डबर्ग, भाई ये दोनों मैचेस बहुत ज़्यादा बेटर होंगे। देखते हैं वैसे क्या देखने को मिलता है, क्योंकि यहाँ पे कैपेबल मालूम पड़ेगा कि कौन कैपेबल है किसको हराने के। सो देखते हैं क्या हमें फ्यूचर में कभी ये चीज़ होते हुए दिखाई देती है या फिर नहीं दिखाई देती है। वैसे आप लोगों का क्या ओपिनियन इन सारी थिंग्स के ऊपर वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, और कौन सी न्यूज़ पसंद आई वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। वेल वैसे अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो यार लाइक करो, डिसलाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो करना है कर सकते हो। एंड सो हाँ फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन। सो मिलते हैं फिर।
समय की मार है ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आरकेओ था लगाया।